हेलो फ्रेंड्स, आज हम रिएक्ट की फर्स्ट एप्लीकेशन इंस्टॉल करने जा रहे हैं और उसमें Hello World जो हमारा होता है फर्स्ट एप्लीकेशन वो हम करने जा रहे हैं। तो कैसे हम इंस्टॉल कर सकते हैं, जैसे कि हमने पिछले लेक्चर में देखा था, हमारे पास एन पी एक्स की ये कमांड होती है, इसके थ्रू हम अपना प्रोजेक्ट बनाएंगे। तो ये होती है, हम अपना कमांड प्रॉम्प्ट में ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे जहाँ भी मुझे प्रोजेक्ट बनाना है मैं वहाँ पे चला जाता हूँ। सी डी प्रोजेक्ट्स फोल्डर के अंदर चला जाता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ N P X create react app और मैं अपने प्रोजेक्ट का नाम रखता हूँ यहाँ पे रिएक्ट ऐप। ओके, तो मैंने एंटर किया यहाँ पे और ये सारे पैकेज इंस्टॉल करेगा, तो इंस्टॉल होने में थोड़ा टाइम लेता है। ठीक है, ये इसने फोर्टीन सेकंड यहाँ पे लिया है इसको इंस्टॉल करने के लिए। Create a new React app, और इसके बाद ये इंस्टॉल कर रहा है React, React D O M, React script and C R A templates. कुछ टेम्पलेट हैं इसकी, जो हम ये जो टेम्पलेट्स होती हैं नोड में यूज होती हैं, और स्क्रिप्ट। तो मैं थोड़ा वीडियो लंबा हो जाएगा इसलिए मैं पॉज कर लेता हूँ वीडियो को। तो ये हमारा प्रोजेक्ट यहाँ पे इंस्टॉल हो गया है। एन पी एम यहाँ पे कुछ कमांड दी गई हैं। N P M start, start the development server. हम इस तरह से एन पी एम स्टार्ट से अपना सर्वर स्टार्ट कर सकते हैं। N P M run build, इस तरह से इस कमांड से हम अपना बिल्ड क्रिएट कर सकते हैं। जब हमें प्रोडक्शन पे अपने कोड को भेजना है तो हम बिल्ड से भेजेंगे। Build the app into the static files for production. N P M test, start the test runner, okay, testing के लिए यूज होता है। एन पी एम तो कुछ कमांड है। तो यहाँ पे लास्ट में है सी डी रिएक्ट ऐप। हम सबसे पहले प्रोजेक्ट के अंदर जाएंगे और उसके बाद एन पी एम स्टार्ट करेंगे तो हमारा प्रोजेक्ट स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, लेकिन उससे पहले जो हमारा जो टाइम लेता है, कम से कम चार से पाँच मिनट इसने लिया। ठीक है, तो यहाँ पे टाइम भी शो करता है। ठीक है, यहाँ पे जैसे फोर्टीन सेकंड आ रहा है, यहाँ पे देखेंगे सेवनटीन सेकंड आ रहा है, और और थोड़ा ऊपर चलते हैं, यहाँ पे देखिए कितना टाइम आया, two three five, two thirty five seconds आया, मतलब चार मिनट से भी ज़्यादा का टाइम है। तो चार पाँच मिनट इसको इंस्टॉल हो, इसलिए मैंने वीडियो पॉज कर दिया था। अब हम क्या करेंगे, इस अपना जब प्रोजेक्ट है रिएक्ट है उसके अंदर जाते हैं सी डी और फिर एन पी एम स्टार्ट, ये हमारा प्रोजेक्ट स्टार्ट करेगा। एन पी एम स्टार्ट पे मैंने कमांड एंटर की और ये हमारा प्रोजेक्ट को ब्राउज़र में ऑटोमेटिकली ओपन कर देता है। ठीक है, और ये जब हमारा ब्राउज़र में ओपन करता है तो इसका पोर्ट जो होता है बाय डिफ़ॉल्ट थ्री थाउजेंड होता है, local host colon three thousand पे ये रन करता है। अभी लोडिंग हो रहा है हमारा प्रोजेक्ट।
अभी इसके बाद में वी एस कोड को भी कैसे हम कोड को वी कमांड प्रॉम्प्ट से कैसे वी एस कोड को ओपन कर सकते हैं अपने प्रोजेक्ट को। तो ये हमारा देखिए यहाँ पे प्रोजेक्ट रन हो गया। ओके, तो अब मैं जाके सर्वर को कंट्रोल सी करके कंट्रोल सी टर्मिनेट कर दूंगा मैं इसको। मैंने सर्वर ऑफ कर दिया है क्योंकि मुझे ये इसका कोड बेस जो है मुझे वी एस कोड एडिटर में ओपन करना है। तो कोड और डॉट, ठीक है, इस कमांड से हम वी एस कोड को ओपन कर सकते हैं। मैंने एंटर किया, अब देखिए ये कमांड ऑटोमेटिकली मेरे वी एस कोड को ओपन कर देगी और मेरा जो प्रोजेक्ट होगा फोल्डर वो भी इसमें मुझे ओपन फोल्डर नहीं करना पड़ेगा, ऑटोमेटिकली यहाँ पे रिएक्ट ऐप आ गया है। ठीक है, तो यहाँ पे आ गया। अब मैं यहाँ पे जाऊँगा टर्मिनल में, टर्मिनल पे जाके मैं न्यू टर्मिनल टर्मिनल करूँगा और यहाँ पे जाके अपना एन पी एम स्टार्ट करूँगा, एन पी एम स्टार्ट इस तरह से। ठीक है, ये मेरा प्रोजेक्ट को स्टार्ट कर देगा, फिर से ओपन करेगा ब्राउज़र में। तो यहाँ पे तब तक हम देख लेते हैं एस आर सी फोल्डर जो होता है इसके अंदर हमारा कोड होता है और देखिए ये ओपन कर रहा है। फिर से देख लेते हैं एक मिनट, हमारा प्रोजेक्ट ओपन हो रहा है। ठीक, ये सेव टू the reload. अब हम जाते हैं यहाँ पे एस आर सी फोल्डर में ऐप डॉट जे एस, ये हमारा फर्स्ट कंपोनेंट होता है और यहाँ पे हमारा जो सेव टू the reload था, मैं इस टेक्स्ट को हटा देता हूँ और यहाँ पे लिख देता हूँ Hello World. तो ऐप डॉट जे एस मेरा फर्स्ट कंपोनेंट है। ठीक है, रूट कंपोनेंट भी इसको बोलते हैं। अब देखिए हम फ्रंट एंड पे जाता हूँ मैं और यहाँ पे देखता हूँ तो देखिए Hello World हो गया। ठीक है, इस तरह से हमारा ये फर्स्ट एप्लीकेशन इंस्टॉल हो गया है, रन कर रहा है और मैंने यहाँ पे फर्स्ट कंपोनेंट में चेंज भी करके Hello World दिखा दिया है। ठीक है, नेक्स्ट हम आगे सीखेंगे कंपोनेंट बनाना, किस टाइप के कंपोनेंट होते हैं। ठीक है, thank you for watching, please subscribe my channel for more videos.